वानेम वेनाधराम वंदे वरदाम बोधरू पिणीम काव्यसार मईेम शुद्धाम चंदो लंकार भूशिताम सुवार्न सुमना वृत्त मकरांद मनोहरा चंद साम्मन्जरी नंध्याद अच्यु ताली विभूशिताद चंद साम्मन्जरी नंध्याद अच्यु ताली विभूशिताद अच्यु ताली विभूशिताद समस्त संदह पाठ के कार्यशाला में उपस्थित सहृदय शोतागणों को का मैं हृदय से अभिनंदन करती हूँ आभार व्यक्त करती हूँ कि आप अपने अमुल्य समय को यहां पर मुझे मेरे साथ बांट करके मेरे उत्साह का वर्धन कर रहे हैं जो वरिष्ठ गरिष्ट हैं उनको नमन है जो कनिष्ठ हैं उनको स्नेह से आशिरवादों से उनका अभिनंदन है इस संस्कृत शौर्यम आमुख पतल के संचालक मेरे अत्यंत प्रेमास्पद स्नेहास्पद राजकुमार जी और राजेश जी आपने इच्छा प्रकट की कि छंदों पर कुछ बात हो और छंदों में भी छंदों मनजरी को ले करके ही यह कारिशाला हो तो इस अगाध सागर में कुछ मोती चुनने का प्रेयाज एक छोटा सा विनम्र प्रेयाज मेरा भी है या देपी में उसकी कोई बहुत आधिकारिक अध्यत्री तो नहीं हूँ जो कुछ बालिकाओं को पढ़ाने के लिए अध्यन किया उसमें जो कुछ में जान पाई वो आपके सामने बड़ी विनम्रता से प्रस्तूत करना चाहते हूँ सभी लोग जानते हैं कि देववाणी का जो वांगवाई है वो बिपुल है और उसको बचपन से ले करके अंतिम समझ दक्स मरण करने की एक विधा मनीशियों ने रिशियों ने खोजी कि उनको छंदों में बद्ध करके प्रस्तूत किया जाए चाहे दर्शन शास्त्र का विशय हो न्याज सिध्धान्त मुकतावली की कारिकावली हो सांख्यकारिका हो या तो ये छंदों बद्ध करते हैं या सूत्र निबद्ध करते हैं जैसे पाणिनी ने अश्टाध्याई को सूत्र निबद्ध कर दिया बादरायन ने वेदान्त सूत्र को कर दिया ब्रह्मु सूत्र को सूत्र पनिबद्ध कर दिया और भी गौतम का न्याय सूत्र है जैमिनी का है मिमान्शा सूत्र या तो सूत्रों में बांधते हैं या तो पद्यों में बांधते हैं बहुत बड़े नईयाई पुए हैं सवनाम धन्य उदेनाचारी जी उन्होंने न्याय कुसुमांजली में इश्वर तत्तु को के जैसे गूर्ष विशाय को जो की दर्शन का विशाय है उसको श्लूकों में चंदों में बाधा है चंदों में बाधने से ये होता है कि एक बार यदि याद हो जाता है तो वह याद रहता है सूत्रों में भी याद रहता है चंदों में भी याद रहता है तो इसलिए चंदाह शास्त्री की बड़ी विशिस्ता है और गंडी तो कह देते हैं साविद्या नव तितीर्शू नाम गभीरम काब्य सागरम गंभीर अत्यांत गहरा गहर काब्य सागर को पार करने के लिए छंद शास्त्र को उन्होंने नाव कहा है जिस प्रकार नाव में बैठकर गहरे से गहरे पानी में को पार किया जा सकता है नदी को पार किया जा सकता है उसी प्रकार छंदों का ज्ञान होने के बाद अगर साहित्य का अध्यान किया जाए यदि संस्कृत वांगमई का अध्यान किया जाए तो वह सुकर होता है इसलिए छंदाह शात्र एक अलग विधा है और वेद को छंदाह कहा गया है और चंदाह शंदों में उनको गायत्री त्रिष्टूप जगत्यनुष्टूप पंग्त्या सह का कुप सूची भी ही ये करके आता है तो यह जो चंद है इने चंदों में अग्नी मिले पुरोहितम यज्यस्यदेवम रित्विजम होतारम रत्नधातम इत्यादी यह जो चंदो में बाधा है वेदों को कहते हैं चंदह और चंदों को ही क्या कहते हैं पाद कहते हैं चंदह बादय क्या सील हो जाते हैं इसलिए उनका नाम नीगम है यह तो वेदों की बात कोई वेदों के जो चंद हैं बहुत ही विश्त्रित चंद हैं एक बहुत सुन्दर पुस्तग प्रोफेसर श्री किशोर मिश्री जी की है चंद शाष्तर का उद्भव और विकास उसको आप लोग अवश्य अध्यान करें उन्होंने जो चंदों के जो है जो छंद है काब्य को जो है छंदों में ही माटा गया है चंदों में बाधा गया है और जब छंदों से हम लोग उसका विको पढ़ते हैं तो उसका एक अलग रस यात होता है समझ में आता है संद जो हैं, संद शब्द का आरत है अलहादक, संद शब्द चदी अलहादने और चदी आवरणे ये दो धातों से बना है, चदी में रादेश छो से छो आदेश कर देते हैं, चो को और चदी धातु इदित है, इसलिए इदितों नूम धातों से उसको नूम आगम करते हैं, तो छंद बन जाता है, फिर उसमें असुन प्रत्य लगा करके छंदस शब्द का निर्मान होता है और उसका रूप चलता है छंदसी, छंदानसी, तो जो आलहादक है, जब किसी चीज को हम लोग छंदो बद करके कहते हैं, तो उसमें एक गती आ जाती है, एक लाई आ जाता है एक छंद आ जाता है, बने आलहाद आ जाता है, चमतकार आ जाता है, जिस प्रकार अलंकारों के संयोजना से चमतकार आता है, वैसे छंदों के संयोजना से भी चमतकार आता है, इसलिए और छदी आवरणे से वो बिशय को बांध देता है, अपने एक नियमों से ले करके बा अब्रीत कर लेता है अपने अलहाद से ढख लेता है इसलिए उसको चंद कहा जाता है यह जो चंदह स्ट्र है मेन इस चंदह स्ट्र बहुत पुराना है चंदह स्ट्र का प्रथभ ज पर तो आदी गूरु हैं, सबके वो गूरु हैं, इसलिए जैसे वो कहते हैं, बंदे बोधमायम नित्यम गुरुम शंकर रूपिनम, तो गूरु जो है, शाक्षात जो शिव हैं, अर्थात जो कल्यान तत्व है, वही गूरु तत्व होता है, तो सबसे पहले, शिव ने चंद चंद का उपदेश दिया, किसको दिया ब्रिहस्पती को, और ब्रिहस्पती ने इंद्र को दिया, इंद्र ने शुक्र को दिया, शुक्र ने मंडव्य को दिया, मंडव्य ने सैकत को दिया, सैतव को दिया, सैतव ने यास्क को दिया, और यास्क ने पिंगल को दिया है, अब बहुत सुन्दर पुस्तक हमको प्रोफेसर वायुनंदन पांडे गुरुजी के पूत्र हैं, डाक्टर राम फ्री पांडे, उन्होंने हमको दी थी दुख भन्जन कवी की पुस्तक है वो वाग वललब उसका नाम है। प्रतिशेशह, फणाधिश्वरह और क्या-क्या बड़े सुन्दर सुन्दर दिये हैं, जब उनका लक्षन प्रस्तूत करते हैं तम, तो जो है वो पिंगल जो है, वो ही शेशनाग ही है संभवता, वो पिंगल नाग को मिला है चंदु, इसी को कह रहेंगे, चंदो गानमिदं भवात भगवतो लेभे सुराणां गुरुहू। अब जो पिंगल नाग ने जो उपदेश दिया, उसके बाद अनेक, लोगों ने क्रम से जो है, फिर किया उसका, उसको मतलब संपाधित किया, उसको प्रस्तूत करने के लिए अपने तरीके से किया, तो यह जो पिंगल है, पिंगल जो है हम लोगों के आदि गुरु पिंगल है, और पिंगल आदि के जो क्रम में जो चले आ रहे हैं, क्रमसा जो गुरु परमपरा चली आ रही है उसके आदिकुरु भगवान शंकर है शंकर और पिंगल का संबंद भी है क्योंकि भगवान शंकर ही नाग लपेटते हैं अब पिंगल है नाग तो जो पिंगल है उनके टिकाकारों में जयदेव, जयकीर्ती और एक अज्यात हैं टिकाकार उन्होंने रत्न मंजूशा नाम की टिका लिखी है यह पिंगल के टिकाकार है और उसके पाद छंदों पर प्रकरण ग्रंत की तरब सोतंत रूप से पिंगल के ही सिधांतों को लेते हुए केदार भट ने बृत रत्नाकर की रचना की है, क्षेमेंद्र ने सुवरित तिलक की की है, हेमचंद्र ने छंदों शाषन की की है और कालिदास ने शुत बोध की की है अब ये कालिदास कविकुल गुरु कालिदास हैं कि दूसरे कोई कालिदास हैं लेकिन शुरुत बहुत एकदम छोटी सी पुस्तक है और बहुत ही सुंदर बहुत ही मधूर पुस्तक है वो उस पुस्तक में जो छंद के लक्षन दिये हैं वही छंद के उदाहरन के रूप में भी प्रस्पुत किये गए हैं तो ये तो इनके इन पर जो है चंद के चंद शाष्ट्र पर ये पुस्तकें रची हैं और ये सब पुस्तकें उपलब्द हैं इन सभी पुस्तकों से आप लोग अध्यन और अध्यापन करते हैं इसी क्रम में तेरा सो से पंदरा सो इसभी के मध्य में एक जिद्वान हुए हैं जिन्होंने चंदा शाष्ट्र पर पुस्तक लिखी उनका नाम है गंगा दास उन्होंने चंदो मंजरी नाम की पुस्तक लिखी और चंदो मंजरी को देख करके ऐसा लगता है कि वो क्रिष्ण के बड़े भग्त थे और उनकी अच्चुत चरीद कंसारी शतग और दिनेश शतग तीन काब्वी के बारे में भी बताया गया है कि ये काब्वी हैं और चंदो मंजरी में वो जितने भी उदाहरन देंगे सब भगवान क्रिष्ण से सम्मंधित देंगे इसलिए मैंने मंगलाचरण पहले किया चंदो मंजरी नंद्याच अच्चुताली विभूशिता अच्चुत रूपी जो भ्रमर है क्रिष्ण भ्रमर भूशिता क्रिष्ण रूपी जो भ्रमर है उससे सजी हुई जो चंदो मंजरी है वो आपको और हमको इस आमुख पतल में आनंदित करे यह जो मैंने मंगलाचरन प्रस्टूट किया यह इसलिए कि यह बहुत ही बड़े भगवान कृष्ण के बड़े भगत हैं और जितनी भी वो बातें कहते हैं, जितनी भी उदाहरन प्रस्टूट करते हैं, सब भगवान कृष्ण को ही समर्पीत करते हैं. अब यह जो है छंदः शास्त्र इस छंदः शास्त्र को पहले ही मैंने बता दिया कि बैदिक और लौकिक दो रूपों में हम लोग देख सकते हैं लोकिक में तो बहुत से उदारण हैं और वो बैदिक लोग उसको जादे अच्छे से उनको जानते हैं उनके लक्षणों को और लोकिक छंदों में पिंगल आदी आचारियों ने जो लोकिक छंदों के बारे में बताया वो दो प्रकार्ची है मात्रा वर्न विभेदेन चंदस तदिह कथ्यते चंदों मंजरीकार कह रहे हैं कि वो दो भेद हैं एक मात्रा के भेद से है और एक वर्न के भेद से है चंदों मंजरीकार इसको कह रहे हैं यह उपर का जो है केदार भट ने बृत्त रतनाकर में कहा है पिंगलाद विराचार यईर यदुक्तम लोकिकम दिधा मात्रावण विभेदेन छंदस तदिह कत्यते और छंदो मंजरीकार इसी बात को कह रहे हैं पाद्यम चतुषपदी तत्र बृत्ति याति रितिधी जो हैं चार पैरों वाले वह पाद्य है और उनके दो उनके भेद हैं बृत्ति और जाति बृत्ति किसेी कहते हैं कह रहे हैं बृत्त मक्षर संख्यातम जो अक्षरों से जहां गणना होती है वहां बृत्त होता है और जहां मात्रा से गणना होती है वहां जाती होती है तो वर्निक छंद और मात्रिक छंद इसी को और सपष्ट करते हुए चंदो मंजरी कार करे हैं अक्षरईर गणना यत्र तद बृत्त मिति कत्यते जहां अक्षरों की गणना होती है उसे बृत्त कहते हैं बने बृत्त चंद कहते हैं अर्थाद वर्निक बृत्त कहते हैं और मात्रा भीर गणना यत्र सा जाती रभी धी यते जहां मात्राओं से गणना होती है उसे जाती कह अब जहां जहां अप्षरों से होगी और कैसे मात्राओं से होगी इसका जहां जहां पर आएगा उदारन जहां जहां उस चंद की चर्चा होगी वहां उसको और स्पष्ट किया जाएगा फिर ये बात कही जा रही है कि जो बन बृत्त हैं वो तीन प्रकार के होते हैं सम बृत्त, अर्ध सम बृत्त और बिशम बृत्त सम बृत्त जो होते हैं उनमें चारों जो चार चरण हैं प्रत्य के चार पैर हैं चतुश्पदी है तो चारों में बराबर संख्या रहेगी अगर ग्यारह अक्षर का आपछंद बना रहे हैं तो पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे चारों में ग्यारह, ग्यारह अक्षर ही होंगे इसको तो सम बृत्त कहा जाता है अर्ध सम बृत्त होता है जिस में पहले और चोथे में एक संख्या होती है उसे अरधसम बृत्त कहते हैं आगे उदारन सब आएंगे और विशम में चारों हैं चारों में चार तरसे होता है पहले में एक संक्या होगी दूसरे में दूसरी सोगी तीसरे में तीसरी होगी चोथे में चोथी होगी उसे विशम बृत कहा जाता है तो इस प्रकार से अगर इसको हम लोग गिचारेंगे तो छंदः शास्त्र का बड़ा विपुल विश्तार वांगमय हमको मिलेगा इसमें जो है गण होते हैं आप लोग जानते ही हैं गण को वो गण कैसे हैं कहां मियरस्त जब नगाईर लानताईर रे भी दशा भी रक्षरे एक तो इसमें दो चीजें होती हैं एक लगु एक गुरु लगु गुरु का होता है लगु किसे कहा जाता है ये आप लोग बड़े सरल तरीके से जान लीजी आपका पढ़ा हुआ है पणिनी के सूत्र के आधार पर जानिए कहते हैं रस्वम लगु पणिनी ने सूत्र लिखे हैं ये भादिगन के प्रकरण में लगु सिधान्थ क्वमुदी में आए हैं रस्वम लगु जो है अर्थात एक मात्रा वाला है जिस अच्छ के उच्चारण में एक मात्रा का समय लगेगा, उसको लगु कहेंगे, उसको रस्व कहेंगे, और जो रस्व होगा वही लगु होगा, रस्वम लगु और संयोगे गुरु हो, अगर वह लगु संयोग परक हो जाएगा, अगर लगु के बाद संयोग आ जाएगा, तो वही लगु गुरू चारण हो जाएगा उसका अर्थात उसमें दो मातरा का समभ़ लगेगा सैयोगे गुरू हूँ सैयोगे सती लगु अपी गुरूर भवती अगर लगु के बाद सैयोग है तो वो गुरू हो जाएगा और दीरग हमचा और अगर दो मातरा का दीरग दीरग स्वर होगा उसको भी गुरु कहेंगे तो छंद शास्त्रकार लगु में एक ऐसे लाइन खीज देते हैं और गुरु में एक ऐसे बना देते हैं यह आप लोग जानते ही हैं तो हस्व लगु मनें लगु और गुरु का ही इसमें सारा खेल है और इस लगु गुरु के आधार पर इन्होंने म्यारस्त जबनगाईर लानताई रेभिर दशबी रक्ष रही है। इन्होंने म्या से मगन, या से यगन, रा से रगन, सा से सगन, ता से तगन, जा से जगन, भो से भगन और ना से लगन और गाईर लानताईर अगा से गुरू और ला से लगू। यह दस, दस बताएं हैं, इन दस में ही कह रहे हैं, कि समस्त वांगमई को इन्होंने एकटम आच्छादित कर दिया है, यहाँ पर च्छादिर आवरणे जो ये चंद का लक्षन है, ये पूरा घट जा रहा है, कि इन दसों ने ही इनको समपून चंद शाष्ट्र के वांगमई लिया था, त्रे लोग क्यमिव विश्ठू नहीं, अपने तीन पगों में समेड लिया था, तीनों लोकों को, वैसे ही इन दसों में इन दसों ने जो है, संपून वांगमय को समेड करके अपनी कोक्षी में बैठा के रखा है, और ये जो हैं म्यरस्त जब नगईर लांतर ये जो हैं ये कैसे मालूम पड़ते हैं तो कहा मस्त्री गुरु हु त्रिलगुष्च नकारह भाधी गुरु हु पुनराधी लगुर्यह जो गुरु मध्य गतोरलमध्य सोन्त गुरुह कथितोन्त लगुश्त. कहा कि मस्त sollte One is Guru. बने मगण में टीन गुरु होते हैं. गुरु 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 है? और तरी लगुश्चन और नगण में तीन लगुश्च राह और भादी गुरु भगण में आदी गुरु होता है, फिर लगु लगु गुरु लगु लगु होते हैं और पुनर आधी लगु रिया और यगन में आधी वाला लगु होता है फिर गुरु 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 जो गुरु मध्य गतो जगन में गुरु बीच में हो जाता है और राला मध्य और रगन में गुरु गुरु के वाला गुरु होता है लगु लगु गुरु होते हैं कथितों ते लगुसता हो और तगन में अन्तिम वाला लगु हो जाता है गुरु गुरु लगु हो जाता है ये तो इन्होंने ये शास्त्री तरीके से बताया है ये ये तो जो जिनको समझ में आएगा वो इसको समझ तो बचपन से ही आप लोगों ने भी सुना होगा और मैंने भी बचपन में इस बात को समझा था कि एक बड़ा जोरदार सूत्र बनाया गया है यमाता राजभान सलगा अब आप यमाता से पकड़िये तीन को यमाता क्या बनेगा लगु गुरु गुरु इसको यह कह रहे हैं यह वाला कैसा है कह रहे हैं आधी लगु रिया आधी लगु है यगण में आधी लगु है लगु गुरु गुरु यमाता आधी लगु है दो गुरु है तीन का त्रिक बनेगा इसमें यमाता राजभान सलगा इसमें तीन का त्रिक बनेगा अब यगण में आपको बहुत स मस्त्री गुरू हुए कह रहे हैं, मा, ता, रा, तिनों गुरू हैं, और रगन समझना है, तो रा, ज, भा, रल, मध्या यह कह रहे हैं, रगन में लगु बीचम होगा है, तो रा, ज, भा, य, मा, ता, ता को पहले पकड़ी है, यगन से य माता, मगन से मातारा, तगन, अब तगन को लेते हैं, ता, रा, ज, तगन को यह क्या कह रहे हैं, तगन को बता रहे हैं, अंत लगुस्त, तगन में अंतिम लगु, ता, रा, ज, तगन हो गया, य माता में, अब रगन में रा, ज, भा, रल, मध्या कह रहे हैं, रा, जभा में बीच वाला लगू है, ठीक है, यमाता राज, जभान, जभान में क्या करें यह, जो गुरु मध्य गतु, गुरु जो है बीच में आ जागा, जभान, यमाता राज, अब भगण में भानस, आदी गुरु हो गया, भानस, भगण में हो गया, यमाता राजब्हान अब सलगा में अंतिम वाला गुरु होगा सगण में अंतिम वाला गुरु है सलगा यमाता राजब्हान सलगा यो से य माता मो से मगन मातारा यमाता से तगन ता राजब्हान भासे बगन भानस यमाता राजब्हान नो से नगन न सलगा और फिर लगा जो करें उसे लगु और गुरु को लिए हैं तो यमाता राजब्हान सलगा से जब आप इसके अभ्यास करेंगे तो यही चीज मस्त्री गुरु हुत्री लगुष्चनकार भादी गुरु हुपुनराधी लगुरियह यो गुरु मध्य गतो रल मध्य सोंत गुरु कतितोंत लगुष्टा तो यह जो आपको कारिका है यह जो फ्लोग है यह आपको समझ में आ जाएगा और आपको अभ्यास करने में बड़ी सुविधा हुई तो इस प्रकार से हम लोग जो हैं इसको कर लिये और ये चंद का इस प्रकार से बिस्तार हो जाता है और संद का विश्तार बहुत लंबा चौड़ा है, संद देखिए, देखने में बहुत सरल भी है, बहुत कठिन भी है, संद को, संस्कृत भाषा को लोग बहुत कहते हैं, बढ़ा कठिन है, बढ़ा कठिन है, लेकिन कठिन कुछ नहीं है, कोई भी चीज जो है, अगर अनुषासन को सीखने से ही, उस अनुषासन से ही सब कुछ अतस संगीत ही है, संगीत क्या सरल है, सारे गामपध्यर निशा में पूरा संगीत बैठा हुआ है, लेकिन उसको अभ्यास करना पड़ता है, उसको समझना पड़ता है, उसी प्रकार संस्कृत विद्या में भी, सं तो महियान है, इतनी कटिं से कटिं भाशा में संस्कृत होती है, सरल से सरल, कली संतरन पनिशद में जो शोड़र शाक्षरी मंत्र है देखने में, सुनने में लगता है कि वो हिंदी है, लेकिन देखिए वो फ्योर संस्कृत है, शुद्ध संस्कृत है, संबोधनांत पदों से भगवान को पुकारा जाता है, और उससे अपने जीवन के इस लोग और पर लोग दोनों को बनाया जाता है, अब यहाँ देखिए हरे पद संबोधनांत है राम पद संबोधनांत है क्रिश्ण पद संबोधनांत है शुद्ध संस्कृत है की नहीं लेकिन देखने में जैसे जब तक व्यक्ति इसको दिहान से नहीं जानता है तब तक समझता है ये तो हिंदी है लेकिन मंत्र तो कभी हिं नहीं है। जब अपना प्रवचन करते थे तो पहले कहते थे श्री राम जय राम जय जय राम अब यह श्री राम जय राम लगता हिंदी है। लेकिन यह शुद्ध संस्कुट है। तो यह जो चंद का जो संसार है। चंद का जो विपुल पटल है। उसमें चंद शास्त्रकारों ने एक अक्षर से आरम किया है। के जो चंद हैं उनको बताया है। इतने भेद इसमें किये हैं। एक अक्षर से आरम किया है और 26 अक्षर तक ले गए हैं। और 26 अक्षर के बाद 27 अक्षर से जो पाद विन्यास होते हैं उनको दंड़क कहा है। दंड़क मनें वो दंड के समान चलते हैं। ऐसे दंड के समान चलते हैं। तो दंड़क इसके उर्थ जो हैं वो दंड़क हैं। इस प्रकार से उन्होंने बताया हैं। तो हम लोग छंद के इस विपुल विश्टार को हम चाहते हैं। अगर आप छंदो मंजरी पढ़ना चाहते हैं तो छंदो मंजरी गंगा दास ने जो आरम की है एक अक्षर से आरम की है। और एक अक्षर से हम लोग चलते हैं क्रमशह-क्रमशह अक्षर बढ़ाते-बढ़ाते फिर आगे चल करके हम कमसे कम 21 अक्षर तक तो अभ्याज़ कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा दंड़क के बारे में आपको बताना चाहेंगे तो आज का पाठ हम लोग यदि यहां विश्राम देना चाहें तो क्या यह उचित होगा इसमें लिख के बताईए कल से एक अक्षर से हम इसको आरंबु करना चाहते हैं और फिर उदाहरों से आप से वो करेंगे आप अप्यास करके दूसरे दिन सुनाईए भी क्योंकि यह तो अप्यास की चीज है जब आप हमारे मूँ से सुन करके आप सुनाएंगे आप फिर उसको प्रस्तुत करेंगे ना ओड़ा तो आज हम लोग यहीं पर विष्राम देते हैं और कल सेन। एक आक्षरा व्रृत्ती से सलेंगे बहुत ही सुन्दर है एक आक्षरा Vृत्ती mêmeहीं एक आक्षरा व्रृत्ती से साथ अक्षर तक कि व्रृत्ती का गंगा जी को नमन किया है। मैं इस पाठ का आज विश्राम दूँगी, आप लोग इसके माधुरे का आनंद लीजिए, एक अक्षर से लेके साथ अक्षर तक गंगाम वन्दे गंगे मात नौमि प्रात पवित्र प्रवाह धुनी नह पुनातु गिरिशंगे सित धारा, रामानी और मिलहारा, दूशित तोयाम, हन्त मदियाम, जात मपेयाम, शोचति गंगाम अमर गणायनाम पुरी सुख सारा, सलिल सुधानाम प्रवाह तिधारा कालिंदीम भगिनी वालिंगंती लहरी भीही, नीलांगी प्रतिभाती, शीगंगा सलिलांगी यह साथ अक्षर तक है, आठवां अक्षर, वरदे अनुष्ठुप्च है भागी रति नमोस्तुते, शीगंगार पनमस्तु जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम